नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग वास्तविक संख्याओं पर आधारित कुछ प्रश्नों का हल करें। और पहला प्रश्न है हमारे पास, दर्शाइए कि टू प्लस फाइव रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या है, यदि यह दिया गया है कि रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ पे हम इसका सिद्धिकरण कैसे करेंगे? हम करेंगे विरोधाभास के उपयोग से। और विरोधाभास के उपयोग के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम दिए गए कथन जो कि हमें दर्शाना है उसके विपरीत कथन को सत्य मान लेंगे। तो मान लीजिए, तो हम क्या लिखेंगे, मान लीजिए कि टू प्लस फाइव रूट थ्री एक परिमेय संख्या है। तो हमने क्या यहाँ पे माना, जो भी हमें दिया गया था सिद्ध करने के लिए उसके विपरीत कथन को हमने सत्य मान लिया कि मान लीजिए कि टू प्लस फाइव रूट थ्री एक परिमेय संख्या है। और क्योंकि अगर हम ये कह रहे हैं तो हम इस संख्या को किस रूप में लिख सकते हैं, p बटे q के रूप में लिख सकते हैं। और p बटे q में हमारे पास यहाँ पे जो कुछ कंडीशंस हैं वो ये कि q का मान शून्य नहीं होना चाहिए और p और q जो है वो सह अभाज्य है। सह अभाज्य का आशय ये है को प्राइम, मतलब आप अगर इन दोनों के गुणनखंड करेंगे और उसमें उभयनिष्ठ निकालेंगे तो वो और वो सिर्फ संख्या एक ही होगा, संख्या एक के सिवा इनकी कोई भी और उभयनिष्ठ नहीं हो सकते। तो ये दो कंडीशन हमारे पास हैं जब हम कह रहे हैं कि ये एक परिमेय संख्या है। तो चलिए आइए ऐसा करते हैं कि इस ऊपर दिए गए समीकरण में दोनों तरफ़ दो को घटा दें तो हमारे पास आ जाएगा p बटे q माइनस दो। और अब ऐसा करते हैं कि पूरे ही समीकरण को हम पाँच से भाग दे लेते हैं तो रूट तीन बराबर आ जाएगा p बटे पाँच क्यू और माइनस दो बटे पाँच। अब आप में यहाँ पे ये देख सकते हैं कि हमें दो संख्याओं का सब्ट्रैक्शन मिल रहा है और ये दोनों ही संख्याएँ कैसी हैं? परिमेय संख्याएँ हैं। और हमें मालूम है कि अगर हम कोई भी दो परिमेय संख्याएँ ले करके उनका इस तरह से देखें कि हमें सब्ट्रैक्शन करने पे क्या मिलेगा तो वो भी एक परिमेय संख्या ही होती है। तो इसका आशय ये हुआ कि हम यहाँ पे ये कह रहे हैं कि रूट तीन बराबर है एक परिमेय संख्या के और रूट तीन एक परिमेय संख्या है। और ये तो कथन गलत है, क्योंकि हमें प्रश्न में ही दिया गया है कि रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। तो यह कथन गलत है और इससे हम ये कह सकते हैं कि हमने जो यहाँ पे मान लिया था मतलब हमने जो यहाँ पे अजम्पशन लिया था वो गलत है और इसका आशय ये हुआ कि दो प्लस पाँच रूट तीन एक परिमेय संख्या नहीं है, अतः दो प्लस पाँच रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है और यही तो हमें सिद्ध करना था। तो हमने यहाँ पे विरोधाभास के उपयोग से ये सिद्ध कर दिया कि दो प्लस पाँच रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। चलिए आइए देखें कि और किस तरीके के प्रश्न यहाँ पे हमसे पूछे जा सकते हैं। 225 को उसके अभाज्य गुणनखंडों में व्यक्त करें। तो ये एक ऐसा प्रश्न है जो आप काफ़ी छोटी कक्षाओं से करते आ रहे हैं, परंतु यहाँ पे हमने इसको अंकगणित के आधारभूत प्रमेय के रूप में देखा और 225 का सबसे छोटा अभाज्य गुणनखंड जो है वो तीन हो जाएगा, क्योंकि आप दो प्लस दो अगर करेंगे तो चार है और चार और प्लस पाँच करेंगे तो नौ है। और क्योंकि इन, इस संख्या के जो अंक हैं, उनका योगफल नौ है, जो कि तीन से घटित हो रहा है, इसलिए यहाँ पे जो कि तीन से विभाजित हो रहा है तो ये संख्या भी तीन से विभाजित होगी। तो अगर हम तीन को सात से गुणनफल करेंगे तो इक्कीस होगा, बचा पंद्रह और तीन और पाँच पिछहत्तर। फिर आप अगर तीन से लेंगे तो ये आ जाएगा पच्चीस और फिर आप अगर पाँच से लेंगे तो ये आ जाएगा पाँच और फिर अगर आप पाँच से लेंगे तो आपको मिलेगा एक। तो इस तरह से 225 के गुणनखंडों में हमने इसे व्यक्त कर दिया, जो कि हो जाएगा तीन गुना तीन गुना पाँच गुना पाँच और इसको हम घात के रूप में भी लिख सकते हैं, तीन की घात दो और पाँच की घात दो का गुणनफल। तो इस तरीके से हमने इसको इसके गुणनखंडों में व्यक्त कर दिया। चलिए आइए अगला प्रश्न देखें। और अगला प्रश्न हमें ये पूछा गया है कि क्या 2.35 और यहाँ पे 35 के ऊपर यहाँ पे एक रेखा खिंची हुई है जिसे हम बार कहते हैं, एक पूर्णांक है, एक परिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है या एक प्राकृत संख्या है, व्याख्या करें। तो आइए सबसे पहले हम यहाँ पे ये समझें कि पूर्णांक क्या होते हैं। तो आपको याद ही होगा कि पूर्णांक को हम किस लेटर से डिनोट करते हैं?
Z से डिनोट करते हैं और ये वो सारी संख्याएँ हैं जो कि पूरी संख्याएँ हैं और ये ऋणात्मक भी हो सकती हैं और धनात्मक भी हो सकती हैं। तो अगर हम इस तरह से कह लें इन संख्याओं को या फिर हम इन संख्याओं को इस तरह से कह लें तो ये पूरा ही समूह जो है वो पूर्णांक होगा। मगर यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि पूर्णांक संख्याओं में कोई भी अपूर्ण संख्याएँ नहीं है। अपूर्ण का मतलब जैसे कि 0.23 या फिर 1.23 और यहाँ पे हमें जो एक संख्या दी गई है वो जो है वो अपूर्ण नज़र आ रही है 2.35 के ऊपर बार तो इसलिए ये पूर्णांक तो नहीं होगी। आइए फिर से हम दूसरी तरफ़ चले और यहाँ पे हमसे पूछा गया है परिमेय संख्या। तो परिमेय संख्याओं की परिभाषा ये है कि कोई भी ऐसी संख्या जिसको आप किस रूप में लिख पाए, p बटे q के रूप में लिख पाए और यहाँ पे q का मान जो है वो शून्य नहीं होना चाहिए और p और q जो है वो दोनों ही पूर्णांक होने चाहिए। तो यहाँ पे जो हमें दिया गया रूप है उससे तो अभी हम नहीं कह पा रहे कि ये सत्य है कि नहीं, परंतु ये सत्य हो सकता है, इसकी जाँच अभी हम करेंगे। और ये P और Q जो है वो क्या थे, वो कोई भी पूर्णांक हो सकते हैं। चलिए आइए आगे बढ़े और देखें क्या ये एक अपरिमेय संख्या है। तो अगर आप अपरिमेय संख्या की बात करें तो अपरिमेय संख्या में जो दशमलव प्रसार है वो कैसा होना चाहिए, वह अशांत होना चाहिए और अनावर्ती होना चाहिए। मतलब अगर यहाँ पे आपके पास जो दी गई संख्या है वहाँ पे आपको अशांत दशमलव प्रसार तो मिल रहा है, परंतु ये आवर्ती भी है, तो इसलिए ये अपरिमेय संख्या भी नहीं होगा, क्योंकि आपके पास दशमलव प्रसार अपरिमेय के लिए कैसा होना चाहिए, अशांत और अनावर्ती, जो अपने आप को ना दोहराए, कोई भी संख्या वहाँ पे बार बार ना आए। आखिरी में हमको जो यहाँ पे एक विकल्प दिया गया है वो है प्राकृत संख्या का। और प्राकृत संख्या की अगर हम परिभाषा पे जाएँ तो प्राकृत संख्याओं को हम नेचुरल नंबर भी कहते हैं और इनको गिनती करने के लिए प्रयोग किया जाता है, जो एक से शुरू कर होते हैं और इनके बीच में जो समान अंतर है वो एक ही होता है और इस तरह से ये बढ़ते हैं। तो क्योंकि हमारे पास जो संख्या है वो इस समूह की नहीं है, इसलिए वो प्राकृत भी नहीं होगी। तो अभी हमें ये तो समझ में आ गया कि ये जो दी गई संख्या है वो एक परिमेय संख्या ही है, क्योंकि बाकी तीन विकल्पों में से कोई भी सही नहीं बैठ रहा, मगर हमें व्याख्या करके ये बताना पड़ेगा कि ये परिमेय संख्या कैसे है। तो चलिए आइए देखते हैं कि क्या हम इस दी गई संख्या को इस रूप में ला पाएँगे। और उसको करने के लिए मैं मान लेती हूँ कि जो दी गई संख्या है वो x है। तो मान लीजिए तो मान लीजिए कि x बराबर दो दशमलव तीन पाँच तीन पाँच तीन पाँच इस तरीके से है। और अब मैं अगर इस समीकरण में दोनों तरफ़ सौ से गुणा कर दूँ तो मुझे मिल जाएगा दो सौ पैंतीस दशमलव तीन पाँच तीन पाँच तीन पाँच और इस तरीके से। और इस समीकरण को हम पहला कह लेते हैं और इस समीकरण को हम दूसरा कह लेते हैं। और अब हम दूसरे समीकरण में से पहला समीकरण जो है वो घटा दें तो देखिए हमारे पास बाईं तरफ़ आ जाएगा सौ एक्स माइनस एक्स। और आप अगर दाईं तरफ़ देखें तो दशमलव के बाद की जो संख्याएँ हैं वो सारी हट जाएँगी और 235 में से हमें दो घटाना रह जाएगा। और 235 में से अगर आप दो घटाएँगे तो आपको 233 मिलेगा और 100 में से अगर आप एक हटाएँगे तो आपको निन्यानवे मिलेगा, साथ में x भी होगा। और अब अगर आप इस पूरे ही समीकरण को निन्यानवे से भाग दे दें तो 233 बटे निन्यानवे मिलेगा और ये जो है वो एक रूप है परिमेय संख्या का। आपको यहाँ पे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में ही जो संख्याएँ मिल रही हैं वो पूर्णांक हैं और इसलिए हम इसको कह सकते हैं कि ये एक परिमेय संख्या है। क्योंकि यहाँ पे हमें व्याख्या करनी थी तो हमें ये सब बताना ज़रूरी है कि ये बाकी संख्याओं के समूह का एक भाग क्यों नहीं है और परिमेय संख्या का अगर ये भाग है तो हमें उसको परिमेय संख्या के मानक रूप में लाना पड़ेगा। तो चलिए आइए अगला प्रश्न देखें जो कि इस विषय पर आधारित है। जांच कीजिए कि 12 की घात n अंक शून्य पर समाप्त हो सकती है यदि n एक प्राकृत संख्या है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जो संख्याएँ शून्य से समाप्त होती हैं वो कैसी हैं। तो कुछ उदाहरण ले लें शून्य से खत्म होने वाली संख्याओं का, जैसे कि 40 या 130 या 550 या आप और कोई भी उदाहरण ले सकते हैं। और अगर आप इनका गुणनखंड करेंगे तो आपको यहाँ पे एक गुणनखंड 10 ज़रूर मिलेगा, देखिए। और ये जो है ये काफ़ी सरल बात है समझने के लिए कि यहाँ पे आपको 10 जो है वो गुणनखंड में मिल रहा है। और अगर आप संख्या 10 को देखें तो उसका गुणनखंड होता है दो गुना पाँच। तो आशय ये है कि अगर आपके पास कोई संख्या शून्य से समाप्त हो रही है तो उसके गुणनखंड में हमें दो और पाँच दोनों ही संख्याएँ मिलनी चाहिए। और आइए अब हम इस बात को ध्यान में रखते हुए इस प्रश्न का हल करें। तो अगर हम 12 का गुणनखंडन करेंगे तो 12 का गुणनखंडन होगा दो गुना दो गुना तीन। और ये गुणनखंड जो है वो अद्वितीय है। हमने देखा कि अंकगणित के आधारभूत प्रमेय के अनुसार ये गुणनखंड किसी भी एक अभाज्य संख्या के लिए नहीं बदल सकता, जो कि भाज्य संख्याओं का गुणनखंड है। इसका क्रम बदल सकता है, परंतु इससे इसके मान पे कोई भी असर नहीं आएगा। अब अगर आप 12 की घात n की बात करें तो यहाँ पे जो दाईं तरफ़ आने वाली हमारे पास अभाज्य संख्या है, उनकी भी घात n हो जाएगी।
परंतु इससे फिर से हमारे पास इन संख्याओं के समूह पे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा, जो गुणनखंड में हमें संख्याओं का गुणनफल मिल रहा है वो अभी भी समान ही है। और चूँकि यहाँ पे हमें दो और पाँच गुणनखंड नहीं मिल रहे, दो और पाँच गुणनखंड नहीं प्राप्त हो रहे, तो ये बात यहाँ पे दर्शाना ज़रूरी है कि हमें ये दोनों ही संख्याएँ यहाँ पे गुणन खंड में नहीं मिल रही। बात ध्यान दीजिए, मैंने और लिखा है, आपको ये दोनों संख्याएँ मिलनी चाहिए और क्योंकि ऐसा नहीं हो रहा है इसलिए n के किसी भी मान के लिए 12 की घात n शून्य पे समाप्त नहीं हो सकती। तो अभी आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी कि शून्य पे तभी समाप्त हो सकती है जब हमें दो और पांच पर नहीं समाप्त हो सकती है। आप शून्य पे तभी समाप्त हो सकती है जब आपको उसके गुणनखंड में दो और पांच दोनों मिले। चलिए आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो पूछा गया है सतहत्तर बटे दो सौ दस एक शांत दशमलव प्रसार है या फिर वह एक अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार है, इस बात को समझाइए। तो हमारे पास जो संख्या दी गई है वो है सतहत्तर बटे दो सौ दस और अगर हम इसका हर लेखें तो हर है दो सौ दस। और अब आइए चलिए हम इसके हर का गुणनखंड करें और अगर हम 210 का गुणनखंड करेंगे, दो से इसको करेंगे भाग तो 105 मिलेगा। 105 को अगर हम 5 से भाग करेंगे तो हमारे पास जो है वो 21 आ जाएगा और 21 को अगर हम 3 से भाग करेंगे तो 7 आ जाएगा, 7 को अगर हम 7 से भाग करेंगे तो 1 आ जाएगा। तो इसका आशय ये हुआ कि 210 को हम लिख सकते हैं दो गुना पाँच गुना तीन गुना सात और हमें पता है कि हर का रूप किस प्रकार होना चाहिए। अगर वो एक शांत दशमलव प्रसार है तो शांत दशमलव प्रसार के लिए आपके पास हर का रूप होना चाहिए दो की घात m और पांच की घात n, जहां पे m और n जो हैं वो कोई भी पूर्ण संख्याएं हो सकती हैं। परंतु यहाँ पे आपको जो हर है उसके गुणनखंडन में जो संख्या तीन और सात है वो एक्स्ट्रा मिल रही है और इसलिए आप ये कहेंगे कि जो ये सतहत्तर बटा दो सौ दस है इसका जो भी दशमलव प्रसार है वो अशांत होगा। और क्योंकि हमारे पास जो दी गई संख्या है वो एक परिमेय संख्या है तो इसलिए आवर्ती होना आवश्यक है। तो हमारे पास दी गई संख्या का दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती ही होगा।
चलिए आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं। और यहाँ दिया गया है कि यदि छप्पन दशमलव दो तीन पाँच को भाग रूप में लिखा जाए तो आप उसके हर के अभाज्य गुणनखंडन के बारे में क्या कह सकते हैं? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि छप्पन दशमलव दो तीन पाँच एक शांत दशमलव प्रसार है, क्योंकि ये यहाँ पे खत्म हो गया। हमारे पास ये आवर्ती होता भी नहीं दिखाया गया है और अशांत होता भी नहीं दिखाया गया है। तो हम क्या कह सकते हैं कि छप्पन दशमलव दो तीन पाँच एक शांत दशमलव प्रसार है। और क्योंकि ये एक शांत दशमलव प्रसार है, इसका आशय ये हुआ कि जो भी इसके लिए इसका भाग रूप या परिमेय संख्या का मानक रूप रहा होगा, उसमें जो हर होगा, तो यहाँ पे अगर हम ये कह लें कि छप्पन दशमलव दो तीन पाँच पी बटे क्यू के रूप में लिखा जाता है, जहाँ पे क्यू उसका हर है, तो उसके गुणनखंडन का रूप किस प्रकार होगा? दो की घात m और पांच की घात n, जहाँ पे m और n कैसी संख्याएं हैं? कोई भी पूर्ण संख्याएं, यानी शून्य, एक, दो, तीन और इस तरह से कोई भी संख्या यहाँ पे हो सकती है। तो जो हमसे प्रश्न पूछा गया था वो हम क्या बता सकते हैं कि जो ये संख्या हमें दी गई है, इसको अगर हम भाग रूप में लिखें तो उसके हर के अभाज्य गुणनखंड या तो दो होंगे या पांच होंगे। और चूंकि यहाँ पे अभाज्य गुणनखंड पूछे गए हैं तो हमारा उत्तर ये हो गया कि दो अभाज्य गुणनखंड इसके दो और पांच ही हो सकते हैं, और सिर्फ दो और सिर्फ पांच भी हो सकते हैं। तो मुझे आशा है मैंने आपको इस वीडियो में जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।